Hello friend, e learning with Heena ma'am channel पर आप सबका स्वागत है। अगर कोई पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहा हो तो please subscribe and like और शेयर जरूर करना, क्योंकि हम CTET से संबंधित वीडियो इस पर लाते रहेंगे। इसमें जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जो पहली बार विजिट कर रहा है उसे बता दें कि इसमें हम क्या कर रहे हैं, लर्निंग डिसेबिलिटी चाइल्ड यानी अधिगम निर्योग्यता, अधिगम अक्षमता से संबंधित जो प्रश्न बन सकते हैं उन पर हम डिस्कशन कर रहे हैं। यानी CTET में जो क्वेश्चन आने लायक हैं यानी आ चुके हैं उन क्वेश्चनों को हम देख रहे हैं, सॉल्व पेपर्स पर हम डिस्कशन कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सुनने में असमर्थ बच्चा यानी ऐसा बच्चा जिसे सुनाई ना देता हो तो उसके लिए क्या है, इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा नियमित विद्यालय में बहुत अच्छा कर सकता है यदि उसे उपयुक्त सुविधा और साधन उपलब्ध कराए जाएं। आपको बस एक चीज़ याद रखनी है कि हमें किसको लेके चलना है, समावेशी विचारधारा को, क्योंकि समावेशी जो है नियम वो बताते हैं कि, कि हमें क्या करना है, विशिष्ट बच्चों को भी सामान्य बच्चों के साथ कक्षा में पढ़ाना है। अध्यापक उन्हें भगा नहीं सकता। उन्होंने अध्यापक को केवल एक सुविधादाता के रूप में माना है। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शामिल करना यानी विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को शामिल करना क्या है, शिक्षण के प्रति दृष्टिकोण, विषय वस्तु और धारणा परिवर्तन की अपेक्षा रखता है। यानी हमें क्या करना है, शिक्षण के प्रति क्या करना है, दृष्टिकोण, विषय वस्तु जो कंटेंट उन्हें देंगे, धारणा यानी एजप्शन हम जो बनाते हैं उसके परिवर्तन की अपेक्षा करता है। यानी हम मानते हैं कि जो विशिष्ट विद्यार्थी है जैसे अंधा, बहरा और जो भी बोलते हैं, यानी दिव्यांग जो विद्यार्थी है उसको क्या करना है, उसके हम जो मान के चलते हैं कि वो कुछ कर नहीं सकता, ऐसा नहीं है। यानी हमें क्या करना है, अपनी धारणा जो अजप्शन हमने बना रखी है उसमें क्या करना है, परिवर्तन करना है। ये शब्द देखिए, एक है इसमें अपेक्षा, इस शब्द को समझते हैं यानी अपेक्षा, जो आ वर्ड है वो हमेशा पॉजिटिव होता है, जबकि यहाँ पे ऊ वर्ड होता तो वो हमेशा नेगेटिव का सेंस देता है। तो हमें क्या करना है, पॉजिटिव वे में यानी उनके लिए हमेशा सकारात्मक धारणा क्रिएट करनी है। धारणा का मतलब होता है कि जैसे मैं मान लूँ कि जो सामान्य बच्चे हैं वो विशिष्ट बच्चों की अपेक्षा ज़्यादा अच्छे हैं पढ़ाई में, तो ये क्या होगी, मेरी खुद की धारणा होगी। अब मैं इस अजप्शन को क्या करूँ, सिद्ध करने के लिए कोई आपका सैंपल लूँ या फिर पे, कोई पेपर पब्लिश करूँ या फिर किसी लोगों पर मतलब क्या करूँ, रिसर्च करूँ जिसमें सामान्य और विशिष्ट विद्यार्थी लूँ और फिर उनके जो रिजल्ट निकल के आए उसके बेस पे कुछ कहा जाता है, तब वो बात सही होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, पिछड़ा बालक वह है जो अपने पाठशाली, जो पाठशाला जीवन होता है यानी क्लास का, उसके मध्य 10 से 11 वर्ष में अपनी आयु के अनुरूप सामान्य कक्षा से नीचे की कक्षा का कार्य ना कर सके। मोस्ट इम्पोर्टेंट है CTET के लिए। तो किसने कहा है? तो आपका है इसमें राइट आंसर वो है सिरिल वर्ट। इनकी हर बार पूछ ही ली जाती है। तो हमें इसमें क्या करना, थ्री बॉन्ड बनाना है, यानी बात कर रहा है ये किसकी, पिछड़ा बालक, यानी हम किसमें रखेंगे इसे, विशिष्ट बालक। दूसरा हम दूसरा बॉन्ड बनाएँगे इसमें, पहला अपनी आयु ये छोड़िए क्योंकि ये सब में दिया होता है, नीचे की कक्षा का कार्य कर, कर ना सके। पाठशाला इसमें या तो पाठशाला वाला जीवन रख लो या फिर नीचे का कार्य ना कर सके। और तीसरा बॉन्ड हो जाएगा आपका सिरिल वर्ड, यानी पहला हो जाएगा पिछड़ा बालक, दूसरे में हम क्या करेंगे पाठशाली जीवन जो आपको अच्छा लगे, या फिर दूसरे में हम इन दोनों में से एक को ले लेंगे और तीसरा बॉन्ड हो जाएगा आपका सिरिल वर्ड। इस तरह हम परिभाषाओं को इजीली याद रख सकते हैं काफ़ी समय तक। नेक्स्ट परिभाषा पे चलते हैं या नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिरिल वर्ड के अनुसार पिछड़े बालकों की बुद्धि लब्धि होती है, यानी इनने एक पैमाना दिया है कि इतने से इतने तक क्या होंगे, इस टाइप में आएँगे बच्चे, तो इनके अनुसार क्या है, पिछड़े बालकों की बुद्धि लब्धि हो सकती है। तो जो पिछड़े बालक हैं उनकी जो बुद्धि लब्धि है वो पिचासी से कम हो सकती है। नेक्स्ट पे चलिए, यदि आपकी कक्षा में कोई बच्चा अधिगम अक्षम है तो आप क्या करेंगे? भाई आप सुविधा दाता हैं, जब भी टिक करो ये याद रख के करना कि आप कौन है, केवल सुविधा दाता। तो आपको क्या करना है, उसकी अक्षमता किस प्रकार की है यह जानकर उसको सिखाने का प्रयास करेंगे, ना कि उसे गले आएँगे, ना ही उसे क्लास से भगाएँगे, हमेशा पॉजिटिव रहेंगे। तभी तो शिक्षक का सबसे अच्छा गुण कौन सा है, धैर्य। दूसरा कौन सा है, अपने सब्जेक्ट का ज्ञान। इनमें से किससे घटक के प्रभाव से शैक्षिक पिछड़ापन नहीं उत्पन्न होगा, यानी कुछ फैक्टर्स दिए हैं और उनसे पूछ रहा है कि किसके प्रभाव से क्या होगा, शैक्षिक पिछड़ापन नहीं होगा, यानी नहीं पूछ रहा है। तो इसका मतलब याद रखना, पेपर में नहीं वाले को काफ़ी देखना, क्योंकि मैं कभी-कभी पेपरों में नहीं नहीं देखती थी। तो आपको क्या करना है, नहीं पहले देखना है। तो यानी इसमें से एक ऐसा है जिसकी क्या है, जिसके कारण पिछड़ापन नहीं होगा, और बाकी बात और जो भी दिए गए घटक यानी ऑप्शन उनके कारण होगा। तो आपका कौन सा रहेगा इसमें राइट आंसर, वो रहेगा आपका सी, यानी परिवार का परिवेश। रहन सहन हमारी कैसी भी हो उससे क्या प्रभाव नहीं पड़ता शैक्षिक पिछड़ेपन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सामान्य आयु वर्ग से संबंध अन्य सहपाठियों से जब किसी छात्र की तुलना की जाती है तो उसमें एक स्पष्ट शैक्षिक कमी दृष्टिगोचर होती है, ऐसे बच्चों को कहते हैं। यानी हम क्या करें, इसमें कंपैरिजन करें और किसी दूसरे सहपाठी से, यानी सेम पढ़ने वाले क्लासमेट से उसका क्या करना है, कंपैरिजन करना है। तो उसमें क्या होता है, दृष्टि कमी हमें मिलती है, यानी उसके परिणाम उसके परिणाम से कम आते हैं। तो इसका ऐसे बालक को कहते हैं पिछड़ा बालक। याद रखना, क्योंकि पिछड़ा बालक वही बालक है जो अपनी आयु वर्ग की क्लास का काम ना कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। पिछड़े बालक ऐसे बच्चे हैं, यानी पिछड़े बालक ऐसे बच्चे हैं, तो वो कैसे बच्चे हैं? उपयुक्त सभी। कौन कौन से आते हैं पिछड़े में? सीखने की गति धीमी हो, वो भी पिछड़ा है। बुद्धि लब्धि 80 से 90 हो, वो भी पिछड़ा है। मानसिक रूप से अस्वस्थ और असमायोजित व्यवहार हो, वो भी पिछड़ा है। उपयुक्त सभी। पिछड़े बालक ऐसे बच्चे हैं, यानी इसमें उपयुक्त सभी आपका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि ये सभी पिछड़े बच्चे के गुण हैं या विशेषताएँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि आपकी कक्षा का बच्चा सी और डी तथा डी और सी लिखे पढ़े तो वह कौन से रोग से पीड़ित है? यानी आपकी कक्षा का जो बच्चा है वो सी डी और डी से सी लिखे तो वो कौन से रोग से पीड़ित है? याद रखना जो मैं करा रहे हैं ना, ये हर बार भाषा भाषा में इसके दो क्वेश्चन बनते ही बनते हैं भाषा विकार में, जो आपके रोगों से संबंधित है। आपका हो जाएगा डिसलेक्सिया, ठीक है, क्योंकि मैंने कहा रहा था ला, बस इस वर्ड को हमेशा याद रखना, ला किससे बोला जाता है? मुंह से। तो आपका कौन सा हो जाएगा? डिसलेक्सिया, क्योंकि सी को डी बोलना है, डी को सी बोलना है, क्योंकि ये क्या हो गया? पठन विकार। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सा विशिष्ट अधिगम विकलांगता का उदाहरण है? जो विशिष्ट अधिगम है उसकी विकलांगता का उदाहरण है, तो आपका इसमें राइट आंसर रहेगा आपका बी, यानी डिसलेक्सिया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। जो बालक स्कूल के जीवन के मध्य अपनी आयु स्तर की कक्षा से एक नीचे की कक्षा का कार्य करने में असमर्थ हो, वह है, यानी वो जिस क्लास में पढ़ रहा है उससे भी एक नीचे की कक्षा का कार्य नहीं कर सकता, तो वह बालक कैसा है? पिछड़ा बालक, क्योंकि उसको क्या है? शिक्षण में समस्या है। क्योंकि ऐसे बच्चे क्या होते हैं कि वो अपनी ही क्लास का कार्य नहीं कर सकते।
पिछड़े बालक कुछ नहीं, जो क्या होता है कि अपने समय अवधि में अपने ही सिलेबस को पूरा नहीं कर पाते। इसमें कई कारण हो सकते हैं। क्या पारिवारिक कारण हो सकता है, या उसकी खुद की मानसिकता हो सकती है, या कोई बीमारी हो सकती है, या फिर उस जब वो उस क्लास में था तब वह किसी ऐसी समस्या से जूझ रहा हो जिसके कारण वो नहीं पढ़ा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? यानी इसमें सारे सत्य हैं, असत्य को हमें बताना है। तो इसमें जो असत्य कथन रहेगा वो रहेगा आपका डी, ए और बी दोनों, यानी ए और आपका बी दोनों क्या है? असत्य हैं। ए क्या है? अक्षम व्यक्तियों के प्रति विपरीत विचार एवं भावना बच्चा बड़ों से सीखता है, ये गलत है। विशेष आवश्यकता वाले बच्चे दूसरे क्षेत्रों में कार्य करने में अक्षम होते हैं, ये कुछ कहा नहीं जा सकता। आशा चौदह वर्ष की आयु में वह सब कार्य करती है जो अधिकतर छह से सात वर्ष के बच्चे करते हैं। आशा की यह अवस्था का कारण है, तो उसकी जो अवस्था का कारण है वो है मानसिक अक्षमता। आपने देखा होगा कि कुछ बच्चे होते हैं जो क्या होता है, उनकी बुद्धि पाँच साल तक के बच्चे जैसी होती है, जबकि उनकी अवस्था बढ़ती जाती है। तो इस तरह इसको याद रख सकते हैं, बुद्धि कहाँ से आती है? मानसिक अक्षमता, यानी मानसिक क्षमता, यानी बुद्धि कहाँ से पैदा होती है? मानसिक क्षमता से। तो मानसिक अक्षमता है जब वो अपनी आयु से क्या करे, दुगनी कम आयु के बच्चे का कार्य कर रहा हो। एक बालक जो शारीरिक दोषों से ग्रस्त है उसमें उत्पन्न होती है, यानी एक बच्चा है जो शारीरिक दोषों से क्या है, ग्रस्त है, तो उसमें उत्पन्न होती है, तो आपका इसका राइट आंसर जो हो जाएगा हीनता की भावना। यानी जो आपके डिसेबल्ड चाइल्ड हैं, यानी दिव्यांग बच्चे हैं, क्यों वो समाज से कट जाते हैं? क्योंकि उन्हें लगता है कि समाज क्या कर रहा है, उन्हें एक्सेप्ट नहीं कर रहा, या फिर समाज उन्हें कमजोर समझता है, इसलिए उनकी सहायता के लिए भागता है। तो वो क्या करते हैं, हीनता की भावना महसूस करते हैं। डिसलेक्सिया क्या है? डिसलेक्सिया क्या है? पढ़ने की अक्षमता है। फिर याद रखिए क्या है इसमें वर्ड, ल। ला को याद रखना, क्योंकि ला किससे बोलेगा? मुंह से। तो हमेशा याद रखना पढ़ने की अक्षमता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, वो है आपका साइजॉइड वर्ग में किस प्रकार के बालक आते हैं। ये क्वेश्चन अभी नया सा है तो इसे ध्यान से देख लीजिए कि इसमें किस प्रकार के बच्चे आते हैं, क्योंकि ये बिहार टेट में आया है 2011 में, CTET की तरफ नहीं आया। तो इसे हम देख लेते हैं कि इसमें किस प्रकार के बच्चे आते हैं, क्योंकि हो सकता है कि ये क्या हो, परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो। तो हमें क्या करना है, इसमें जो है आपके बच्चे आएंगे वो होगा इसमें डी, यानी इसमें से कोई नहीं, उपयुक्त में से कोई नहीं, क्योंकि हो सकता है हम क्या करें आए प्रतिभाशाली व प्रखर बुद्धि वाले, यानी उपयुक्त में से कोई नहीं तो हम में से आधे से कम बच्चे करके आएंगे।
बालक में अपराधी प्रवृत्ति के विकसित होने का मुख्य कारण है। जो बच्चा है अगर वो अपराधी बन रहा है ऐसे समझिए से, तो उसका कारण क्या है ये पूछना चाह रहा है आपका टेट। तो आपके क्या है, पारिवारिक वातावरण, अनुशासनहीनता, आर्थिक अभाव, दोषपूर्ण पाठ्यक्रम। क्योंकि अगर बच्चा अपराधी बनना है तो उसमें जिम्मेदार कौन माना जाता है, वो हमारा परिवार का वातावरण। क्योंकि psychology कहती है कि वातावरण ही व्यक्ति को बनाता है और वातावरण ही व्यक्ति को बिगाड़ता है, यानी वातावरण की अहम भूमिका मानी है। जबकि जीन के प्रभाव को उसने थोड़ा, उसने जीन के प्रभाव के बारे में कुछ नहीं कहा, बट वातावरण के प्रभाव के बारे में उसने बहुत कुछ कहा है। वातावरण और आपके जो है जीन जीन्स पर जो बनते हैं क्वेश्चन psychology में दो क्वेश्चन हर बार बनता है, उस पर हम एक वीडियो बना देंगे। आंशिक दृष्टि दोष युक्त बालक का कक्षा व्यवहार कैसा होता है, यानी आंतरिक क्या हो, आंशिक दृष्टि है, यानी उसमें क्या है, उसमें वो कम देख पा रहा है, तो ऐसे बच्चे को भी हमें क्या करना है, क्लास में शामिल करना ही करना है, क्योंकि हम क्या है, सुविधादाता। तो हमारा जो नेक्स्ट आंसर रहेगा इसमें वो रहेगा उपयुक्त सभी। इसमें क्या है, वह पुस्तक को आँखों के निकट लाकर पढ़ता है, वह शिक्षक से अक्षर स्पष्ट ना दिखने की शिकायत करता है, श्यामपट्ट पर लिखते हुए को नोटबुक में नहीं उतार पाता, यानी आंशिक रूप से जो पिछड़ा बच्चा उसकी ये क्या है सारी, उसकी ये सारी क्या है, वो इस तरह का व्यवहार करेगा, विशेषता है या फिर उसकी ये पहचान है, कुछ भी समझ लीजिए, क्वेश्चन में कैसे भी पूछ लिया जाए यही आपको करना है। वह पुस्तकों को आँखों के निकट लाकर पढ़ता है, श्यामपट्ट पर स्पष्ट न देख पाने के कारण उस पर लिखे गए विषय वस्तु को अपनी नोटबुक में नहीं लिख पाता, इसके लिए शिक्षक को स्पष्ट एवं बड़ा लिखने की शिकायत करता है। ऐसा करते ही करते हैं बच्चे। कम गति से सीखने वाले बच्चों की मुख्य विशेषता होती है, यानी स्लो लर्नर, यानी कम कम गति से सीखने वाले बच्चों की मुख्य विशेषता होती है। जिनकी धीमी गति होती है उनकी क्या विशेषता होती है, उनमें उनकी विशेषता, इसका राइट आंसर रहेगा ए, इन उनमें किसी ना किसी प्रकार की अक्षमता होती है जो उसके ज्ञान अर्जन व शैक्षिक उपलब्धि को प्रभावित करती है। यानी अक्षमता बताया उसने, किसी ना प्रकार की क्या होगी, उसमें कमी जरूर होगी जब वो क्या बना है, स्लो लर्नर बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सी अक्षमता केवल जन्मजात होती है, यानी निम्न में से वो पूछ रहा है कौन सी अक्षमता क्या है, जन्मजात होती है, और बाकी क्या है कि ये किसी भी दुर्घटना से आ सकती है, वो है हमारी मंदबुद्धि, क्योंकि ऐसे बच्चे जन्म से ही मंदबुद्धि पैदा होते हैं। कुछ ट्रीटमेंट के बाद हो सकता है उनमें कुछ परसेंट सुधार हो जाता है, नहीं तो वो क्या होते हैं, मंदबुद्धि ही रह जाते हैं।
क्योंकि ये क्या होता है, मंदबुद्धि वो कब होते हैं, थोड़ा इसका एक्सप्लेन देख लेते हैं जिससे कि ये वाला पॉइंट हमारा क्लियर हो जाए। कभी भी क्वेश्चन आए तो हमसे क्या हो, गलत ना हो। अनुवांशिक दोष के कारण बालक के मानसिक विकास प्रभावित होता है, यानी मंदबुद्धि कब होगा, वो अनुवांशिक जब उसके क्या हो, दोष हो। मानसिक विकास को जन्मजात माना जाता है, मंदबुद्धि जन्मजात होती है। तभी तो कुछ आपके मनोवैज्ञानिक क्या मानते हैं कि बुद्धि जन्मजात होती है, वो कारण यहीं से आया है, क्योंकि क्या है, अनुवांशिक लक्षण। तभी तो कहते हैं कि एक पढ़े लिखी फैमिली में पढ़ा लिखा ही बच्चा, यानी समझदार फैमिली में समझदारी बच्चे आते हैं। तो ये क्या माना जाता है, अनुवांशिक कारण। निम्न में से कौन सी इकाई का उपयोग सुनने की क्षमता की जाँच हेतु किया जाता है, यानी इसमें इकाई दी गई है, आपकी यूनिट है, उनकी क्या है, उनमें क्या है, कौन से में सुनने की क्षमता की जाँच हेतु किया जाता है। ये बिहार में आ चुका है, आपके डीएसएसबी यानी उसकी पीआरटी एग्जाम में आ चुका है। तो आपका ये इसमें राइट आंसर रहेगा वो है डेसिबल, क्योंकि हम सुनने को किसमें नापते हैं, डेसिबल में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, वो है इसकी थोड़ी व्याख्या देख लेते हैं। ध्वनि मापन की इकाई डेसिबल है होती है, जिसको डीबी से भी इंडिकेटर करते हैं, ये याद रखना। इसके प्रयोग में ध्वनि की तीव्रता तथा मंदता का ज्ञात होती है। व्यक्ति की सुनने की क्षमता लगभग 40 से 50 डेसिबल तक होती है। समस्या समस्या बालक है, यानी जो बालक समस्यात्मक है वो है क्या है, इन इनमें से सभी, यानी ये सभी बालक क्या है, समस्यात्मक बालक हैं। चोरी करने वाला, झूठ बोलने वाला, माता पिता का कहना ना मानने वाला, इनमें सभी क्या है, समस्यात्मक बालक हैं। और देख लेते हैं और कौन कौन से हैं। गृह कार्य समय से पूर्ण ना करना, विद्यालय से भाग जाना, झगड़ा करना आदि क्या है, समस्यात्मक बालकों के क्या है, लक्षण है। हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए, यानी हाथों से कार्य, यानी स्किल डेवलपमेंट इंडिया जो कॉन्सेप्ट अब आया है उसकी डिमांड इंडिया में काफ़ी दिनों से थी। तो उसमें क्या है, हस्तशिल्प यानी ऐसे कार्य करना जिन्हें बच्चे क्या कर सकें, हाथों की सहायता से करते हैं पिछड़े बालकों को, क्योंकि इन्हें क्या होगा, इनकी रोजी रोटी यानी इनकी क्या होगा, इन्हें रोजगार उपलब्ध हो सकेगा या ये हाथ के कारीगर हो जाएँगे। ब्रेल लिपि का प्रयोग निम्न में से किनके लिए किया जाता है? तो आपको पता ही है सबको, हम सबको कि अभी हम पढ़ चुके थे पिछली वीडियो में, ब्रेल लिपि का प्रयोग निम्न में से किसके लिए किया जाता है, तो वह है दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए। आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं कि अगर आपको लुइस ब्रेल के बारे में जानना हो या इनके तथ्य के बारे में या इनकी लिपि के बारे में आपको क्या हो डिटेल में जानना हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, तो हम नेक्स्ट वीडियो इनके लिपि के बारे में ले आएँगे और इनके जीवन परिचय से भी रिलेटेड करके लाएँगे, यानी पूरा हम लुइस ब्रेल को पढ़ेंगे।
छात्रों में चोरी करने की आदत को कैसे दूर किया जा सकता है? जो छात्र हैं वो चोरी कर रहे हैं तो उनकी आदत को हम कैसे दूर कर सकते हैं? मार के कभी नहीं कर सकते, याद रखना। जो आपकी राइट टू एजुकेशन है वो मानती है कि बच्चे को कभी भी दंड से सुधारा नहीं जा सकता। तो आपका ये ऑप्शन पहले ही कट जाएगा, ताड़ना देकर ये भी आपका पहले ही कट जाएगा। और आप मान लें कि जब बच्चा चोरी कर रहा है तो हम क्या करेंगे, उसे पारितोषिक यानी पुरस्कार तो देंगे नहीं। तो हमें क्या है, इसका राइट आंसर है जो है वो है डी। इसका राइट आंसर क्या है, उदाहरण देकर, क्योंकि उदाहरणों का प्रभाव बच्चे के मन पर बहुत जल्दी पड़ता है। तभी तो पहले महान व्यक्तित्व के लोगों की कहानियाँ घर में क्या होता था, दादी माँ सुनाया करती थी। अब महान व्यक्तित्व करके एक बुक आती है जो गवर्नमेंट कॉलेजों में उपलब्ध कराई जाती है बच्चों को, जिससे कि उनमें क्या हो, थोड़े से क्या हो, आपके गुण अच्छे विकसित हो सकें। दुबले पतले एवं क्षीण शरीर तथा कमजोर हृदय वाले बच्चों को कहा जाता है, यानी दुबला पतला हो, क्षीण शरीर हो, कमजोर हृदय हो, तो ऐसे बच्चों को कहा जाता है समस्यात्मक बालक। यानी ऐसे बच्चे कौन है, वो हैं समस्यात्मक बालक हैं। चिन्ह भाषा एवं श्रवण दृश्य विधियों का प्रयोग किन बालकों की शिक्षा के लिए किया, के लिए उपयोगी है? तो आपको पता है कि चिन्ह है आपके और श्रवण दृश्य विधियाँ हैं, तो ये किसके लिए उपयोगी है, वो है मंदित श्रवण बालकों के लिए, क्योंकि इसने क्या कहा, श्रवण दृश्य विधियाँ। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, इसे पहचान सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। श्रवण बाधित बच्चों को पढ़ाने के लिए क्या उपयुक्त उपयुक्त की जाती है? तो जो श्रवण बाधित बच्चे उनको पढ़ाने के लिए क्या उपयुक्त की जाती है? तो हमने पिछली वीडियो में भी पढ़ा था, क्योंकि बार बार क्वेश्चन आ रहा है तो हमें क्या हो जाएँगे, ये बिल्कुल हमारे जहन में उतर जाएँगे, यानी हमारे मस्तिष्क में क्या होगा, इनका चित्र बन जाएगा। वो है सांकेतिक भाषा, क्योंकि ये क्या करते हैं, ऐसे बच्चे सुन नहीं सकते। निम्न में से कौन सी मानसिक मंदता, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सी मानसिक मंदता की विशेषता नहीं है? जो मानसिक मंदता है उसकी विशेषता नहीं है, बाद बाकी उसकी विशेषता है। यानी इसे ऐसे समझिए कि मानसिक मंदता की विशेषता है, ठीक है, या फिर ऐसे समझिए, इसे ऐसे समझिए मानसिक मंदता की विशेषता है। तो बुद्धि लब्धि का 25 से 70 आपको पता है विशेषता है। धीमी गति से सीखना तथा दैनिक जीवन की क्रियाओं को ना कर पाना विशेषता है। वातावरण के साथ अनुकूलन में कठिनाई विशेषता है। तो अब नहीं कौन सी है, अंतःवैयक्तिक संबंधों का कमजोर होना, ये क्या है, इसकी विशेषता नहीं है। तो इसमें राइट जो आंसर रहेगा वो रहेगा आपका डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
यानी आपके अगर आप सारी वीडियोस ध्यान से देखते हैं, देखते ही हैं, तो उससे क्या होगा कि आपके डिसेबल्ड चाइल्ड पर एक भी क्वेश्चन गलत नहीं जाएगा। अगर आपको लगता है कि कोई क्वेश्चन ज़्यादा टफ है और मैम की स्पीड ज़्यादा तेज़ है तो आप उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, क्योंकि मुझे स्पीड में इसलिए कराना पड़ रहा है क्योंकि आपका टाइम कम लगे। विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी व्यूह रचना अधिक उपयुक्त है? यानी अब इसमें आ गया टीचर की बात कि वो क्या करेगा, किस तरह से अपने विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाएगा। तो इसमें जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा सी, यानी सहकारी अधिगम तथा पीयर पीयर ट्यूटरिंग यानी सहपाठियों द्वारा अनुवीक्षण। यानी हम क्या करते हैं, जो चीज़ हमें नहीं आती वो हम अपनी क्लासमेटों से इजीली सीख लेते हैं, जबकि अध्यापक के पास जाने से बहुत डरते हैं। ये हम सबने किया है अपने क्या क्लासमेट टाइम में या फिर अपने जब हम पढ़ते थे तब। तो ये क्या है, ये हमें क्या करना है, उसकी व्यूह रचना में करना है। क्योंकि जब मैं पढ़ाती थी तो मैं क्या करती थी, कुछ ऐसे बच्चे थे, ये क्या थे, स्लो लर्नर थे या जिन्हें प्रॉब्लम थी, उन्हें क्या करती थी, ऐसे बच्चों के साथ बैठालती थी जो क्या थे, प्रतिभाशाली थे और पढ़ने में उनसे काफ़ी होशियार थे। तो जिससे क्या होता था, वो उनसे सीखते भी रहते थे और हम मोटिव भी होते रहते थे अपने आप, यानी उन्हें मोटिवेशन भी खुद से ही मिलता रहता था उन्हें देख देख कर। तो ये क्या हो गया, सहकारी अधिगम तथा पीयर ट्यूटरिंग यानी सहपाठियों द्वारा अन्वीक्षण, इसका राइट आंसर रहेगा। क्योंकि शिक्षक के पास क्या होता है, पैंतालीस मिनट होती है और पैंतालीस मिनट में ही उसे सामान्य व विशिष्ट विद्यार्थियों को साथ लेकर चलना होता है। अधिगम निर्योग्य का लक्षण है और उसे मार नहीं सकते, क्योंकि कुछ टीचर थे जो उस ऐसे बच्चों को मारते थे, बट हम क्या करेंगे, उन्हें मार नहीं सकते, क्योंकि मारेंगे तो वो कल से आना बंद कर देंगे। इसमें क्या होगा, हमारा नुकसान नहीं हुआ पर बच्चे का बहुत नुकसान हुआ। तो तभी तो आरटीआई क्या कहता है कि मारना नहीं है शिक्षक को। अधिगम निर्योग्य का लक्षण है वो है अवधान संबंधी बाधा या विकार। तो ये क्या है, अवधान यानी क्या होता है, इसमें कुछ रुकावट आ जाती है। और यहाँ पे अवधान आया है तो एक शब्द और समझ लीजिए जो शिक्षा में पूछा जाता है वो है आ, आपका अपव्यय व अवरोधन। तो ठीक है, अपव्यय का मतलब होता है, इस पर मैं एक वीडियो बना भी चुकी हूँ जो आपको मिल जाएगी वीडियोस में जाने पर। तो अपव्यय का मतलब होता है कि उस बच्चे ने फीस भरी मगर वो पढ़ने नहीं गया, तो यानी उसका पैसा बर्बाद हो गया, व्यय हो गया, अपव्यय। और अवरोधन का मतलब होता है वो एक ही क्लास में एक से ज़्यादा बार फेल हो गया, यानी एक जो पाठ्यक्रम है वो हो एक साल का और उसने उसे कितने साल में पूरा किया, दो साल में, तो ये क्या हो गया, अवरोधन हो गया। यानी दूसरे साल में तो उसे क्या होता था, कक्षा सात से आठ में पहुंचाना होता था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। शारीरिक निर्योग्यता वाले व्यक्ति के लिए निम्न में से कौन सी युक्ति रक्षा तंत्र में सबसे संतोषजनक होगी? यानी जो रक्षा तंत्र है उसमें सबसे ज़्यादा संतोषजनक होगी तो वह अतिकल्पना। वो है अति कल्पना यानी इमेजिनेशन की भी एक सीमा होती है, उससे भी आगे निकल जाना, जैसे तारे जमी पे, यानी हर समय इमेजिनेशन में खोए रहना। शारीरिक निर्योग्यता वाले बच्चे हर संभव तरीके से ऐसी जानकारी से रक्षा करने की कोशिश करता है जो दर्दनाक घटनाओं की याद दिलाता हो। ऐसी परिस्थितियों में वह अतिकल्पना रक्षा तंत्र का प्रयोग करता है, यानी वो पुरानी चीज़ें जो उसको दर्द देती हैं उन्हें भूलने के लिए वो क्या करता है, कोई नई नई कल्पना करके अपने आप को बिजी रखता है, जिससे क्या हो, पुरानी दुर्घटना को वो भूल सके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से कौन सी पिछड़े हुए बालकों की विशेषता नहीं है? जो पिछड़ा बालक है उसकी क्या है, विशेषता नहीं है, तो वो है कम बुद्धि रखते हैं, यानी हमें पूछ रहा है विशेषता नहीं है, क्योंकि पिछड़ा होना कम बुद्धि का कारण नहीं है, पिछड़ा होना तो कई स्तरों के यानी कई कारण हो सकते हैं। तो इसका थोड़ा एक्सप्लेन देख लेते हैं। पिछड़े वर्ग के बालकों की विशेषता कम स्तर की शैक्षिक उपलब्धि का प्रदर्शन है, सामान्य विद्यालय कार्य के साथ समाज सामंजस्य स्थापित करने में अक्षम है, अपने आयु वर्ग के बालकों से पिछड़ जाते हैं, जो अपना आयु वर्ग है उसके बालकों से क्या होते हैं, वो पिछड़ जाते हैं। पिछड़े वर्ग के बालकों के पास यह आवश्यक नहीं है कि उनकी बुद्धि कम है, क्योंकि बुद्धि का निर्धारण बालक के सामाजिक तथा आर्थिक स्तर पर नहीं होता। तो आज की वीडियो के लिए या आज के टॉपिक के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट हम वीडियो में फिर क्या करेंगे, लर्निंग डिसेबिलिटी पर ही वीडियोस लाएंगे। तो जिसने इस चैनल को पहली बार विजिट किया हो वो please subscribe and bell icon को ऑन कर लीजिए, जिससे कि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। आज की वीडियो के लिए बस धन्यवाद।